जब इंडिया सामने हो तो डर वाजिब है और इंडिया को अपने सामने खड़ा देखकर प्रधान मंत्री मोधी डर गए हैं घबरा गए हैं बौकला गए हैं लेकिन घबराईए मत मोधी जी क्योंकि इंडिया पूरी तरह से मणीपुर के साथ खड़ा है इंडिया मणीपुर के आसु पोचेगा उनको धांडस बंधाएगा इंडिया पूरे देश की महबबत मणीपुर तक पहुचाएगा ये इंडिया का वादा है लेकिन आप कब तक रड़ छोर बने रहिएगा आप कब बात करिएगा मणीपुर की आप कब शांती की अपील करिएगा 36 सेकेंड मणीपुर पर बोल कर कुचसित राजनीती करके आप बच जाईएगा मणीपुर इस देश का हिस्सा है आप प्रधान मंतरी हैं कोई पार्ट टाइम टेली प्रॉम्टर पढ़ने वाले नायक थोड़े हैं इस देश के प्रधान मंतरी को मणीपुर में सदन में बोलन से क्या डर है आज देश ये सवाल पूछ रहा है कब तक भागे भागे फिरिएगा और असलियत यह है कि आप पानी पीपी कर विपक्ष को कोस्ते कोस्ते आज इस देश के खिलाफ खड़े हो गए आपने इस देश को आपने इंडिया को इस इंडिया कमपनी और इंडियन देश माफ नहीं करेगा लेकिन एक सवाल है क्या स्किल इंडिया स्टार्ट अप इंडिया डिजिटल इंडिया खेलो इंडिया आपका न्यू इंडिया बीजेपी फोर इंडिया ये इंडियन मुजाहिद्दीन की एजेंट है क्या ये सवाल आपसे रहेगा लेकिन एक बात याद रखेगा और मैं समझती हूँ आपका डर क्योंकि इंडिया के आगे तो कभी कोई जीतता ही नहीं है और यह तो इतिहास साक्षी है याद रखेगा मोदी जी जुड़ेगा भारत जीतेगा इंडिया